अमेठी छोड़ रायबरेली से क्यों उतरे राहुल गांधी? आखिर गांधी परिवार के गढ़ को लेकर क्या है कांग्रेस का प्लान? भाजपा राहुल गांधी पर क्यों हुई हमलावर?
सियासी उठा पटक है या चुनावी चाल? नेताओं के बोल और इरादों में क्या है अंतर? राजनीतिक दंगल में कौन किस पर है भारी? हर सियासी दाव की इनसाइड स्टोरी Prajatantra.
नमस्कार, Prabhasakshi के खास कार्यक्रम Prajatantra में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंकित सिंह। अटकलें, असमंजस और कन्फ्यूजन के बीच आखिरकार कांग्रेस ने गांधी परिवार के घर अमेठी और रायबरेली में अपने उम्मीदवारों का ऐलान कर ही दिया। कांग्रेस ने जहां अमेठी से सोनिया गांधी के विश्वास पात्र रहे किशोरी लाल शर्मा को उम्मीदवार बनाया है, तो वहीं राहुल गांधी रायबरेली से चुनाव लड़ रहे हैं। दोनों उम्मीदवारों ने अपना नामांकन भी दाखिल कर दिया है। राहुल गांधी के नामांकन दाखिल करने के दौरान कांग्रेस ने अपनी ताकत दिखाई। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, पूर्व अध्यक्ष और रायबरेली से सांसद रही सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी सहित पार्टी के वरिष्ठ नेता मौजूद रहे। राहुल को अमेठी के बदले रायबरेली के चुनाव मैदान में उतारने के पीछे पार्टी का आकलन है कि पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष के लिए रायबरेली अमेठी से बेहतर और सुरक्षित सीट है। हालांकि राहुल गांधी पर भाजपा अब जबरदस्त तरीके से आक्रामक हो गई है। भाजपा साफ तौर पे कह रही है कि राहुल गांधी ने पहले ही हार मान लिया है, इसलिए उन्होंने अमेठी छोड़ दिया और रायबरेली से चुनावी मैदान में उतरे हैं। भाजपा कह रही है डरो मत, भागो मत। भाजपा का वार, PM modi ने राहुल गांधी पर तीखा कटाक्ष किया है। मोदी ने राहुल गांधी से कहा, डरो मत, भागो मत। प्रधानमंत्री ने राहुल गांधी का नाम लिए बगैर कहा कि उन्होंने पहले ही बता दिया था कि शहजादे वायनाड से हारने वाले हैं और हार के डर से जैसे ही मतदान समाप्त होगा वह तीसरी सीट खोजने में लग जाएंगे। उन्होंने कहा, और अब दूसरी सीट पर भी उनके सारे चेले चपाटे कह रहे थे कि अमेठी जाएंगे, अमेठी जाएंगे, लेकिन अमेठी से भी इतना डर गए कि वहां से भागकर वह रायबरेली में खोज रहे हैं रास्ता। ये लोग घूम घूम कर सबको कहते हैं डरो मत, मैं भी इन्हें कहता हूं अरे डरो मत, भागो मत। रविशंकर प्रसाद ने कहा कि राहुल गांधी लड़ना नहीं चाहते थे, उन पर थोपा गया है। अमेठी में हार के बाद वह वायनाड चले गए थे। अमेठी सांसद और केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी का कहना है कि गांधी परिवार का कोई भी सदस्य अमेठी से चुनाव नहीं लड़ रहा है। यह अपने आप में एक संकेत है कि कांग्रेस ने चुनाव से पहले ही अमेठी में अपनी हार को स्वीकार कर ली है। राजनाथ सिंह ने कटाक्ष करते हुए कहा कि राहुल गांधी मैदान छोड़कर भाग गए हैं, ऐसे लोग देश का नेतृत्व करना चाहते हैं। कांग्रेस का पक्ष, अमेठी चोर राहुल गांधी के रायबरेली से चुनाव लड़ने पर कांग्रेस ने बचाव किया है। पार्टी महासचिव जयराम रमेश ने कहा कि राहुल गांधी के रायबरेली से चुनाव लड़ने की खबर पर कई लोगों की अलग-अलग राय है। उन्होंने कहा कि याद रखें, वह राजनीति और शतरंज के अनुभवी खिलाड़ी हैं। पार्टी नेतृत्व काफी विचार विमर्श के बाद और एक बड़ी रणनीति के तहत अपने फैसले लेता है। इस एक फैसले ने भाजपा उसके समर्थकों और उसके चाटुकारों को भ्रमित कर दिया है। BJP के स्वयंभू चाणक्य जो परंपरागत सीट की बात करते थे, अब समझ नहीं पा रहे हैं कि इसका जवाब क्या दे। कांग्रेस नेता प्रमोद तिवारी ने कहा कि परंपरागत रूप से परिवार के एक वरिष्ठ सदस्य को रायबरेली से चुनाव लड़ाया जाता है। वर्तमान में अगर हमारे पास कांग्रेस में कोई सर्वोच्च नेता है तो वह राहुल गांधी है, इसलिए वह अमेठी से रायबरेली चुनाव लड़ने के लिए पहुँचे हैं। शिवसेना यूबीटी सांसद संजय राउत ने कहा कि राहुल गांधी डरने वाले व्यक्ति नहीं है, वह वायनाड से भी लड़ते हैं और जीतते हैं। हालाँकि हम सभी की इच्छा थी कि गांधी परिवार का कोई व्यक्ति उत्तर प्रदेश से लड़े, चाहे वह अमेठी हो या फिर रायबरेली। अमेठी से गांधी परिवार की हुई दूरी। उत्तर प्रदेश की अमेठी लोकसभा सीट से गांधी परिवार के सबसे मजबूत किलों में से एक माना जाता रहा है, लेकिन 25 वर्षों में ऐसा पहली बार हो रहा है जब गांधी परिवार का कोई भी सदस्य लोकसभा चुनाव में इस सीट से मैदान में नहीं उतर रहा है। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में निर्वाचन क्षेत्र बने अमेठी को गांधी परिवार का मजबूत किला माना जाता है और करीब 31 वर्षों तक गांधी परिवार के सदस्यों ने इस लोकसभा सीट का प्रतिनिधित्व किया है। पिछले आम चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के नेता स्मृति ईरानी कांग्रेस के इस किले को भेदने में सफल रही और उन्होंने राहुल गांधी को पचपन हजार से ज्यादा मतों से शिकस्त दी थी। अमेठी लोकसभा सीट पर गांधी परिवार को उन्नीस सौ अंठानवे में उस समय झटका लगा था जब राजीव गांधी और सोनिया गांधी के करीबी सतीश शर्मा को भाजपा के संजय सिंह के हाथों शिकस्त का सामना करना पड़ा था। यह पहला मौका था जब यह सीट गांधी परिवार के हाथ से निकल गई थी। सोनिया गांधी ने उन्नीस सौ निन्यानवे में सिंह को तीन लाख से ज्यादा मतों से हराकर अमेठी को फिर से कांग्रेस की झोली में डाल दिया था। सोनिया गांधी ने 2004 में रायबरेली लोकसभा सीट से चुनाव लड़ा और राहुल गांधी को अमेठी सीट सौंपी गई। राहुल ने 2004, 2009 और 2014 में लगातार तीन बार इस सीट से जीत हासिल की, लेकिन 2019 में उन्हें स्मृति ईरानी के हाथों हार का सामना करना पड़ा। अब सुर्खियों में रायबरेली सीट। राहुल गांधी को उम्मीदवार बनाए जाने के बाद रायबरेली सीट एक बार फिर से चर्चा का विषय बन गया है। रायबरेली सीट को वीवीआईपी सीट भी कहा जाता है, जहां से सबसे पहले दो आम चुनाव में राहुल गांधी के दादा फिरोज गांधी विजयी हुए थे। रायबरेली निर्वाचन क्षेत्र में फिरोज गांधी द्वारा रखी गई मजबूत नींव को उनकी पत्नी व पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने और मजबूती प्रदान की तथा उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ इकहत्तर और उन्नीस सौ अस्सी के चुनाव में इस सीट पर जीत हासिल की। इंदिरा गांधी ने 1980 में दो सीट पर चुनाव लड़ा था, जिनमें से रायबरेली और मेडक, जो कि तेलंगाना में है, लोकसभा सीट शामिल थे। हालाँकि उन्होंने बाद में मेडक सीट अपने पास रखने का फैसला लिया। इसके बाद अरुण नेहरू ने 1980 के उपचुनाव में और उन्नीस सौ चौरासी के आम चुनाव में रायबरेली पर कांग्रेस का परचम लहराए रखा। पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के करीबी माने जाने वाले अरुण नेहरू से लेकर शीला कौल तक रायबरेली सीट गांधी परिवार के सदस्यों और उनके करीबियों के पास ही रही। इंदिरा गांधी के रिश्तेदार शीला कौल ने उन्नीस सौ नवासी और उन्नीस सौ में रायबरेली का प्रतिनिधित्व संसद में किया था। गांधी परिवार के एक अन्य मित्र सतीश शर्मा ने 1999 में रायबरेली निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व किया और उसके बाद सोनिया गांधी का राजनीति में प्रवेश हुआ। वर्ष 1977 में आपातकाल के बाद जनता पार्टी के राजनारायण ने इंदिरा गांधी को इस सीट से हराया था, जो उस समय प्रधानमंत्री थी। वहीं उन्नीस सौ छियानवे और उन्नीस में भारतीय जनता पार्टी के अशोक सिंह ने कांग्रेस के उम्मीदवारों को शिकस्त दी थी। सोनिया गांधी ने चुनावी राजनीति में प्रवेश करने के लिए 1999 में अमेठी सीट चुनी थी, लेकिन 2004 में उन्होंने अमेठी सीट राहुल गांधी के लिए छोड़ दी। सोनिया गांधी ने 2004 से 2019 तक चार बार रायबरेली सीट पर जीत हासिल की, लेकिन उनकी जीत का आंकड़ा लगातार कम होता रहा।
मैंने तो पहले ही कहा था कि इनकी बड़ी ने, मैंने पार्लियामेंट में कहा था, तब तो चुनाव को दो महीने की, तीन महीने की देर थी। मैंने कहा था इनकी सबसे बड़ी नेता चुनाव लड़ने की हिम्मत नहीं करेगी, वो डर के मारे भाग जाएगी। और वो भाग करके राजस्थान गई और राजस्थान से राज्यसभा में आई और हुआ भी यही। मैंने पहले ही बता दिया था कि शाहजादे वायनाड में हारने वाले हैं और हार के डर से जैसे ही वायनाड में मतदान समाप्त होगा वो दूसरी सीट खोजने लग जाएंगे। और अब दूसरी सीट पर भी उनके सारे चेले चपाटे कह रहे थे अमेठी आएंगे, अमेठी आएंगे, लेकिन अमेठी से भी इतना डर गए, इतने डर गए, वहां से भागकर अब रायबरेली में खोज रहे हैं रास्ता। ये लोग घूम घूम कर सबको कहते हैं डरो मत। मैं भी आज उन्हें कहता हूं और बड़े जी भर के कहता हूं, अरे डरो मत, भागो मत।
नहीं नहीं, उन्होंने खुद ही भाग के वाराणसी आए ना। हाँ, पूछो उनको।
नामांकन हो गया, भारी बहुमत से जीतेंगे हम लोग, शानदार विजय होगी राहुल जी की भी और के शर्मा जी की भी। मोदी जी क्या बोलते हैं उनकी चिंता हम नहीं करते। देखिए वो लोग बौखलाए हुए हैं।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।